Hi guys, welcome to technical study zone. अगर आप मेरे चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, नेशनल सीड कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से फिर से दो पोस्ट का रिजल्ट आ गया है। दो पोस्ट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिस निकल गया है। तो कौन-कौन सी पोस्ट का रिज़ल्ट आया है देखने के लिए आपको नेशनल सीड कॉरपोरेशन का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इंडिया सीड्स डॉट कॉम, इस वेबसाइट पे जाना है। यहाँ पे आपको ऊपर में हाईलाइट में यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं notice for the post of trainee purchase and trainee store engineering. तो उसके ऊपर हाईलाइट्स में जो आपको दिखाई देगा उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपका जो है कैरियर ऑप्शन में आप लोग पहुंच जाइएगा। कैरियर ऑप्शन में पहुंच जाने के बाद यहाँ पे आपको जो है notice regarding document verification for the post of trainee purchase and trainee store engineering का नोटिस मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो जो लोग ट्रेनी परचेज और ट्रेनी स्टोर इंजीनियरिंग के फॉर्म भरे थे वो लोग के लिए ये मेरिट लिस्ट है। तो ये नोटिस देख सकते हैं 9 जून 2021 का है नोटिस, ठीक है, नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन का। इसमें लिखा है based on performance in the computer based test conducted on twenty fifth February. आपका जो ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी 2021 का जो सीबीटी टेस्ट हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था ट्रेनी परचेज और ट्रेनी स्टोर इंजीनियरिंग का, तो उसका शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का नाम आ गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप लोगों को कैसा होगा जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या आपको फिजिकली वहाँ पे प्रेजेंट होना है या फिर आपको जो है ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। पहले देख लेते हैं shortlisted candidate for the post of trainee purchase for document verification. Trainee purchase का देखिए यहाँ पे दो कैंडिडेट सिलेक्ट हुआ है, यूआर कैटेगरी में दो सीट था। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं यूआर कैटेगरी में जो कट ऑफ मार्क गया है, इसमें लिखा है cut off mark for shortlisting of candidates for the post of trainee purchase. इसमें कट ऑफ मार्क गया है 70.50, नेगेटिव था इसलिए पॉइंट में नंबर गया है। तो 70.50 यूआर कैटेगरी में कट अप गया है। उसके बाद देखिए shortlisted candidate for the post of trainee store engineering for document verification. इसमें आपका टोटल 5 सीट है यूआर कैटेगरी के लिए एक सीट है ईडब्ल्यूएस के लिए, दो सीट है ओबीसी के लिए, एक सीट है आपका एससी के लिए। तो इसमें देख सकते हैं, इसमें जो है आपका कटअप जो गया है यूआर कैटेगरी में कटअप गया है सेवेंटी मार्क, ईडब्ल्यूएस में कटअप गया है सिक्सटी फाइव मार्क, ओबीसी में कटअप गया है sixty eight point seven five mark और एससी में कटअप गया है सिक्सटी फाइव मार्क। तो इसमें आपका डॉक्यूमेंट verification कैसे होगा, तो डॉक्यूमेंट verification कैसे होगा यहाँ पे आप देख सकते हैं। In the prevailing situation of COVID-19 in the country, the aforesaid candidates are advised to send their self-attested scanned copy in PDF form of documents mentioned below through email recruitment at the rate India seats dot com. तो आपका जो है डॉक्यूमेंट verification ऑनलाइन होगा। आपका जितना भी डॉक्यूमेंट्स है उसको सेल्फ अटेस्टेड करके, उसको स्कैन करके, उसको पीडीएफ बना के आपको भेजना है recruitment at the rate India seats dot com इस मेल आईडी पे, ठीक है। तो पॉजिटिवली ऑन और बिफोर इलेवेंथ जून, इलेवेंथ जून से पहले आपको इलेवेंथ जून या तो उससे पहले आपको जो है ये पीडीएफ आपको भेजना है इस मेल आईडी पर। पाँच इलेवेंथ जून पाँच पी पी एम मतलब शाम को पाँच बजे से पहले तक आपको ईमेल पहुंच जाना चाहिए। For scrutiny of document for the applied post. तो आपका जो डॉक्यूमेंट verification होगा या तो स्क्रूटिनी होगा जो पोस्ट, जिस पोस्ट में आप अप्लाई किए हैं, तो आपको क्या-क्या चीज़ स्कैन करके आपको भेजना है, साथ में सेल्फ अटेस्टेड करके आपको क्या-क्या चीज़ भेजना है मेल आईडी पे। तो देखिए आपको पहला जो है कॉपी ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसका प्रिंट आउट निकाल के उसको भी आप लोग सेल्फ अटेस्टेड कर दीजिएगा, कोई भी बिना अटेस्टेड नहीं छोड़िएगा। कॉपी ऑफ स्कोर कार्ड, जो आप लोग स्कोर कार्ड आप लोग को मिला था उसको डाउनलोड करके रखे थे, उसको प्रिंट आउट करके उसको सिग्नेचर करके पीडीएफ बना के उसको स्कैन करके पीडीएफ बनाना है। उसके बाद देख सकते हैं testimonials related with educational qualifications, experience certificate, include indicating the period and nature of experience, date of birth, caste and category certificate, income and attested certificate, OBC EWS certificate should not be issued earlier, earlier than one year from the date of issue of this letter. तो एक साल का पुराना नहीं होना चाहिए आपका जो ओबीसी सर्टिफिकेट है या तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है वो एक साल का पुराना नहीं होना चाहिए। Disability certificate in support of claim for relaxation, अगर आप डिसेबिलिटी फिजिकली हैंडीकैप्ड हो तो उसका सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। पैन कार्ड, आधार कार्ड देना पड़ेगा, ठीक है।
तो आपका जितना भी डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, टेंथ ट्वेल्थ डिप्लोमा जितना जो भी है सब आपको देना पड़ेगा सेल्फ अटेस्टेड करके। उसके बाद candidates who are awarded gradation under the CGPA system are required to send proof issued by the university institutes converting the CGPA gradation into appropriate percentage. तो अगर आपका सर्टिफिकेट में CGPA में ग्रेडेशन है तो उसको आपको अप्रोप्रिएट परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, जो आप जिस यूनिवर्सिटी में से या तो जिस इंस्टीट्यूट से आप क्वालिफाई किए हो, ठीक है। उसके बाद देखिए latest passport size coloured photograph, latest passport size colour photograph आपको भेजना है, लेकिन इसमें तो आप सेल्फ अटेस्टेड नहीं कर सकते, तो इसको आप लोग ऐसे ही भेज दीजिएगा, चाहे तो सॉफ्ट कॉपी भी उसको, लेकिन पीडीएफ के आकार में भेजिएगा। तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग टोटल जितना आपका डॉक्यूमेंट्स है उसको आप लोग स्कैन करके टोटल ऑल डॉक्यूमेंट्स एक पीडीएफ में उसको मर्ज करके एक ही पीडीएफ बना के आप लोग भेज सकते हो, क्योंकि उसको बार-बार नहीं खोलना है। या तो चाहे तो आप अलग-अलग पीडीएफ में भी, लेकिन एक ही मेल में आपको भेजना है, तीन चार मेल में आपको नहीं भेजना है। उसके बाद देख सकते हैं if applicable candidates have to mail no objection certificate along with vigilance clearance certificate issued by the present employer. अगर आप थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई किए हो तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। जैसे आप अगर कोई पीएसयू में या तो गवर्नमेंट या तो ऑटोनोमस कहीं भी अगर नौकरी कर रहे हो। In case you have not submitted application through proper channel, अगर आप थ्रू प्रॉपर चैनल नहीं अप्लाई किए हो। उसके बाद देख सकते हैं candidates are required to send the aforementioned documents before the scheduled date and time for scrutiny of documents. तो आपको जो है बिफोर जो टाइम आपको दिया गया है ग्यारह जून, ग्यारह जून से पहले आपको जो डॉक्यूमेंट्स जो है आपको मेल पे सेंड कर देना है। नो एक्सटेंशन और second chance will be provided, कोई भी आपको सेकेंड एक्सटेंशन या तो सेकेंड चांस नहीं मिलेगा। Failure to send the document through email by 5 PM on 11th June 2021, it will be presumed that the candidate is foregoing the opportunity and his candidature will be cancelled. अगर आप उस टाइम के अंदर नहीं भेज पाते हो तो आपका जो है कैंडिडेचर जो है कैंसिल हो जाएगा। No further correspondence will be entertained in this regard, कोई भी आपका नेक्स्ट चांस आपको नहीं मिलेगा। Please note that this notice is not an offer of engagement and will itself not entitled for appointment in the corporation. ये नोटिस का मतलब ये नहीं जो नाम आपको सिलेक्ट हुआ है इसका मतलब आपका जो है नौकरी हो गया है। Canvassing in any form of shall be disqualification. जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, आपको डॉक्यूमेंट्स भेजना है, अगर कोई डॉक्यूमेंट्स आपका मिसिंग हो रहा है या तो कोई डॉक्यूमेंट्स आपका नहीं हो आपके पास अभी, तो अगर आपको कुछ फॉल्ट मिलेगा तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि आपको नौकरी मिल गया। After full document verification scrutiny जो हो जाएगा आपका, उसके बाद ही जो है आपका फाइनल अपॉइंटमेंट होगा। In case any query you can contact on this number and mail ID of this. तो अगर आपका मन में कोई सवाल है तो इस नंबर पे आप लोग कॉल करके पूछ सकते हो, ठीक है। और NSCL का जो BOND होता है, कितना साल का BOND होता है और क्या क्या Terms & Conditions रहता है, तो आप लोग जो लोग क्वालिफाई किए हो उसका terms and condition and bond सब कुछ रहेगा। तो अगर आपको जानना है तो पिछला वाला वीडियो जाके आप लोग देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।